गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
मेरे सभी मित्रों को मेरी तरफ से राधे राधे। दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में बुरी नज़र और नकारात्मकता से कैसे खुद को सुरक्षित रखें, इस बारे में हम आपको आज जानकारी देंगे और उपाय बताएंगे। होता क्या है, आपने देखा होगा कि घर में छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, उन्हें अक्सर बुरी नज़र लग जाती है कि तो माताएं जो है उनकी नज़र उतारती हैं, लेकिन बड़ों को भी बुरी नज़र लगती है कि जो नेगेटिव चीज़ें होती हैं कि नकारात्मकता इसको कहते हैं कि वो जब अधिक मात्रा में हमारे पास आ जाती हैं, या कुछ लोग तंत्र वगैरह करते हैं, करवाते हैं कि है ना किसी का भला ना हो, किसी का व्यापार चल रहा है वो ना चले, ऐसा अक्सर होता ही होता है। इससे सुरक्षित कैसे रहें, इसके लिए आप इस उपाय को नोट कर लीजिए। और उपाय को नोट करें उसके पहले फिर कहेंगे कि आप वीडियो को लाइक कर दिया करिए और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और भी वीडियो आपको प्राप्त होते रहेंगे। और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर लिया करिए सोशल मीडिया पर, ताकि और लोगों का भी लाभ हो। अब इस महा उपाय को आप नोट कर लीजिए। आपको क्या करना है, बाजार से 27 लौंग लानी है। लौंग, पूरी लौंग जिसमें फूल होता है ना, तो फूल वाली 27 लौंग लेके आनी है और एक बड़े मिट्टी के दिए में उन लौंग को डाल देना है। ऊपर से उसमें कपूर डाल देना है। कपूर डालकर शनिवार की शाम के संध्या काल में, संध्या काल थोड़ा सा उजेला और थोड़ा अंधेरा जो होता है, उस समय उस मिट्टी के दिए में जो लौंग डली है और कपूर डला है, कपूर को जलाएंगे। सबसे पहले भगवान के सामने उस दिए को घुमाएंगे। उसके बाद उसको पूरे घर में, या आपका व्यापारिक स्थान हैगा तो व्यापारिक स्थान में, दुकान है, फैक्ट्री है, कहीं भी, उसको पूरी जगह उस धुएं को घुमाएंगे और ध्यान रखेंगे कि वो लौंग पूरी जल जाए। साथ में किसी कोई चीज़ ले लीजिए, जैसे स्टील की चम्मच ले लीजिए, उससे आप थोड़ा सा हिलाते रहेंगे। अगर नहीं जल रही है जल जाएगी। मान लेते हैं कि कपूर ख़त्म हो रहा है तो कपूर ऊपर से डालते रहिए। तो जब तक वो पूरी ना जल जाए तब तक उसका धुआं सब जगह कर दीजिए। जब पूरी लौंग जल जाएंगी तो क्या बचेगा, लौंग की राख। अब क्या करना है, उस राख को सबसे पहले अपने माथे पे लगाना है। इसके अलावा उस राख को एक एक कोने में और एक एक दीवार पर लगा देना है। और अगर घर में कर रहे हैं, घर के सदस्य हैं तो उनके माथे पे लगा देना है, और अगर किसी फैक्ट्री दुकान में कर रहे हैं तो जो भी आपके वर्कर हैं उनके भी लगा देना है। और मुख्य द्वार के दोनों तरफ इसको जरूर लगाना है। ऐसा आप लगातार तीन शनिवार कीजिए तो जो भी नकारात्मकता है उससे आप खुद सुरक्षित रहेंगे और आपका स्थान जो है उसके अंदर पॉजिटिव एनर्जी आएगी और उससे आपको लाभ होगा ही होगा। दोस्तों, अगले वीडियो के लिए आप हमारे संग बने रहिए। तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद।